हेलो my dear student, तो हम फिर एक बार आपके सामने उपस्थित हुए हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक को लेकर जो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होगा दोस्तों। तो एक्चुअली इसके पहले हमने कई सारे टेस्ट सीरीज़ करवाया था जो बच्चों के लिए बहुत ही यूज़फुल रहा है। तो हम इसी के परिप्रेक्ष्य में आज भी हम कुछ बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक लेकर आए हैं जिसका नाम है भारत के जितने भी, भारत के जितने भी कुछ फेमस जो वस्तुएं हैं, फेमस सिटीज़ हैं, तो उनके कुछ उपनाम हैं जिनके नाम से उनको पहचाना जाता है, जो बहुत ही फेमस हैं और उन फेमस की वजह से उनको जाना जाता है। ओके, तो आज हम इसी टॉपिक पर यहाँ पे डिस्कस करेंगे और जानेंगे। तो दोस्तों, इसके पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दोस्तों, हमने कई सारे यूपी पुलिस कांस्टेबल की जो सीरीज़ हैं तो हमने ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, तो आप उनको देख लें, वो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे आपके एग्ज़ाम के लिए। ओके दोस्तों, तो दोस्तों जानते हैं तो देख लो आप कितना सारा हम आपके लिए लेकर आए हैं कि आप बेहतर से बेहतर कंटेंट यहाँ से आप प्राप्त कर सकें और एग्ज़ाम में जितने भी क्वेश्चन आप बनेंगे, जितने भी क्वेश्चन बनेंगे सब यहीं से आएंगे, इसके बाहर एक भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, तो जब भी उपनाम से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आएगा तो यहीं से ही होगा। ये हम 100% आपसे कह रहे हैं कि यह यूट्यूब में पहली बार इतना उपनाम लेकर जो हम आए हैं आपको कहीं नहीं मिलने वाला, आप देख भी सकते हैं यूट्यूब में। ठीक है, तो यह आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से देखते हैं कि स्वर्ण मंदिर का शहर, स्वर्ण मंदिर का शहर जो कहलाता है तो वह अमृतसर कहलाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। पांच नदियों का समूह है पंजाब। ठीक है, ब्लू माउंटेन्स किसको बोला जाता है तो नीलगिरी की पहाड़ियों को बोला जाता है। ओके, तो यह साउथ में है, केरल और तमिलनाडु में है ना। तो ब्लू माउंटेन्स नीलगिरी की पहाड़ियों को बोला जाता है। बंगाल का शोक, बंगाल का शोक किसको बोला जाता है? दामोदर नदी। अब यहीं पे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि बिहार का शोक कौन सी नदी है। ओके, तो जो बिहार की शोक है, तो बिहार की जो शोक नदी है तो वह कौन सी होगी? तो वह कोसी नदी के नाम से जाना जाता है, है ना। बिहार का जो शोक है, बिहार का शोक, तो है ना, ये बहुत ही कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन दोस्तों, तो ध्यान में रखना है कि बिहार का शोक कोसी है, अगर बंगाल का शोक बोला जाता है तो फिर दामोदर रिवर है। ओके, इसके बाद नेक्स्ट है कि भारत का प्रवेश द्वार, वेरी इंपॉर्टेंट है। कई बार आप लोग क्या है घूमने तो जाते हैं बट आपको पता नहीं होता कि एक्चुअल में कहाँ पे है, है ना, भारत का प्रवेश द्वार। तो बहुत सारे लोग यहाँ पे गए होंगे, तो यह कहाँ पे है? मुंबई में है। ओके, जो गेटवे ऑफ इंडिया है, ठीक है, गेटवे ऑफ इंडिया, तो वो कहाँ पे है? भारत का प्रवेश द्वार वह मुंबई में है, ठीक है। भारत का बगीचा, ठीक है, तो भारत का बगीचा के नाम से जो फेमस है वह बेंगलुरु है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। महलों का शहर, महलों का शहर कोलकाता, कोलकाता बहुत इंपॉर्टेंट है। अरब सागर की रानी है, तो किसको बोला जाता है अरब सागर की रानी? कोचीन को। पूर्व का वेनिस कोचीन को बोला जाता है। गुलाबी शहर जयपुर को बोला जाता है। इतनी बार एग्जाम में ये क्वेश्चन रिपीट हुए हैं कि अब पूछो ही मत, ठीक है, ये बहुत ही रिपीट होने वाले क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो इसीलिए हमने पूरी एक लिस्ट ही बनाकर आपके सामने रख दिया कि आप इसको एक बार देख लो, ठीक है, इसको एक बार आप रट लो और एग्जाम में चले जाना, आपका दो से तीन नंबर जितने भी क्वेश्चन आएंगे इसके बाहर से एक भी क्वेश्चन नहीं होने वाले हैं। ओके दोस्तों, तो गुलाबी शहर है जयपुर है। भारत का मसालों का बगीचा, कितना शानदार क्वेश्चन बनेगा यहाँ से, केरल है। भारत का स्विट्जरलैंड किसको बोला जाता है? तो कश्मीर को बोला जाता है, ठीक है। इसके बाद है कि डायमंड हार्बर, तो डायमंड हार्बर किसको बोला जाता है? तो पता होना चाहिए आपको, कोलकाता को बोला जाता है, ठीक है। अब देखो, हमेशा पता नहीं कितनी बार है ना एग्जाम में बार बार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कि सात टापुओं का नगर का किसको बोला जाता है? तो मुंबई को बोला जाता है। जुड़वा नगर किसको बोला जाता है? तो हैदराबाद और सिकंदराबाद को, ठीक है। झीलों का नहर किसको बोला जाता है? तो श्रीनगर को बोला जाता है। मंदिरों एवं घाटों का नगर वाराणसी को बोला जाता है, ठीक है। नवाबों का नगर, नवाबों का नगर लखनऊ को बोला जाता है। उत्तर भारत की अर्थव्यवस्था का मेरुदंड, ठीक है, तो जान लो कि उत्तर भारत की अर्थव्यवस्था का जो मेरुदंड है, जो एक जीवन आधार है, तो वह कौन सी नदी है? तो गंगा नदी है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन बनेगा यहाँ से, ठीक है। पूर्व का स्कॉटलैंड मेघालय, ठीक है। भारत का हॉलीवुड किसको बोला जाता है? तो मुंबई को। इस्पात नगरी जमशेदपुर है, ठीक है। वहीं छोटा नागपुर की जो रानी है तो वह वह किसको बोला जाता है? तो नेतरहाट बिहार को बोला जाता है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। इसके साथ ही और भी देखते हैं इसको दोस्तों, अभी आपको और देखना है, ठीक है। तो जान लो कि उत्तर प्रदेश का जो जावा, उत्तर प्रदेश का जावा कहलाता है गोरखपुर कहलाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पर्वतों की रानी मसूरी है, तो समुद्र पुत्र कितना शानदार है, है ना, समुद्र का पुत्र लक्षद्वीप को बोला जाता है, ठीक है। दक्षिण का कश्मीर किसको बोला जाता है? तो केरल को बोला जाता है। भारत का मानचेस्टर अहमदाबाद गुजरात में। भारत का पेरिस भारत का पेरिस तो जयपुर को, भारत का पीट्सबर्ग है ना, जमशेदपुर को, ठीक है। पुलों की रानी, हाँ, कहाँ, कितना शानदार क्वेश्चन है, कभी भी आपको कोई नहीं बताया होगा कि पुलों की नगरी कौन है, तो श्रीनगर है। ओके, ईश्वर का निवास स्थान यह कौन है? प्रयागराज है। किसको? प्रयागराज को बोला जाता है। उत्तर भारत का मानचेस्टर है तो वह कानपुर को बोला जाता है, ठीक है। हमेशा पूछे जाने वाले एक क्वेश्चन है, ठीक है। सुपर प्रसिद्ध नगर कौन सा है? चेन्नई है। भारत का दिल है ना, दिल धड़के तो कौन है? वह दिल्ली, ठीक है। काली नदी शारदा नदी को बोला जाता है। दक्षिण की गंगा, उत्तर भारत की तो गंगा जानते हो, बट दक्षिण भारत की गंगा है तो किसको बोला जाता है? कावेरी को। दक्षिण की रानी किसको बोला जाता है? पुणे को। त्योहारों का नगर कहलाता है मदुरै, ठीक है। कर्नाटक का रत्न मैसूर कहलाता है, ठीक है। पान की डलिया, पान की डलिया किसको बोला जाता है? छत्तीसगढ़ को। फलों की डलिया है, कितना शानदार क्वेश्चन है। फलों की कितना शानदार क्वेश्चन यहाँ से बनेगा। फलों की डलिया हिमाचल प्रदेश को बोला जाता है। बगीचों का शहर कपूरथला को बोला जाता है। कितने शानदार क्वेश्चन है। अभी भी आपको नहीं जाना है क्योंकि अभी भी बहुत सारे, अभी हम और भी कई सारे फैक्ट्स आपके लिए लेकर आएंगे जो उपनाम से फेमस हैं, तो हम उनकी लिस्ट अभी और है। ओके, तो राजस्थान का कश्मीर उदयपुर को बोला जाता है। राजस्थान का गौरव चित्तौड़गढ़ को बोला जाता है। तो राजस्थान वालों आप भी देख लो, ओके, क्योंकि आपका जो स्टेट का जो नाम है कितना फेमस है। ओके, पूर्व का पेरिस जयपुर है, ठीक है। राजस्थान की थर्मोपली हल्दी घाटी को बोला जाता है। पहाड़ों की नगरी डूंगरपुर को। राजस्थान का प्रवेश द्वार किसको बोला जाता है? तो भरतपुर को। राजस्थान का जो हृदय है, हार्ट, वह अजमेर को बोला जाता है। ओके, राजस्थान का हृदय अजमेर को बोला जाता है। वहीं झीलों का नगर तो किसको बोला जाता है? राजस्थान के उदयपुर को बोला जाता है, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना है आपको, ठीक है। राजस्थान का शिमला किसको कहलाता है? राजस्थान का शिमला कौन कहलाता है? तो माउंट आबू है। वहीं मध्य प्रदेश का जो मुंबई है तो इंदौर कहलाता है। मध्य प्रदेश का मुंबई कौन है? तो इंदौर कहलाता है, ठीक है। वहीं मध्य प्रदेश का पर्यटकों का पर्यटकों का स्वर्ग जो है वह पचमढ़ी को बोला जाता है, ठीक है। और साथ ही भारत का मिनी स्विट्जरलैंड किसको बोला जाता है? तो दो, तो दोस्तों खाजीवार चंबा हिमाचल प्रदेश को बोला जाता है, ठीक है। तो हमारे द्वारा यह जो महत्वपूर्ण उपनाम थे हमने इनको यहाँ पर आज आपको बताने का प्रयास किया दोस्तों। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप जब भी एग्जाम में जाओगे जब इससे बाहर आपको एक भी नहीं मिलने वाला है, ठीक है। सब यहीं से आएगा, बस आप इसको एक बार दो बार आप इसको देख लो, रट लो, ठीक है, और आपके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों। तो दोस्तों इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you, जय हिंद।